आठ साल का वो बच्चा धर्मसाले की शीडियों पर अपनी मा की आचल को खीच रहा था मैं पीछे गड़ा था कहने लगा मा कितनी सुंदर गाड़ी है कितनी अच्छी गाड़ी है बिठा दे गाड़ी पर मा कहती बेटे चलना कहां से लाएं गाड़ी फिर थोड़े दिर बा आते हैं इतनी दूर से ट्रेंड पर खाते खाते हम गाड़ी पर बैठेंगे गरीब माविचारी क्या समझाती है मैं सबसे इस बात को बताना चाहता हूँ यह मत सोचना कि बाबा के दरबार में हरको इंसान का पेट भरा होता है ऐसे प्रेमी भी आते हैं जिनको संसकार मावाप ने दिये कि चल बाबा के दरबार तेरी जोलियां वरेंगी वो भी बैठते हैं वो बच्चे को संसकार है मा क मंदिर की शीडियों पर पहुँच गया बच्चा मा के साथ माने समझाया कि सारी गाड़िया बेकार है सबसे सुन्दर सवारी बाबा के लीले घोड़े की सवारी है और मेरा बाबा मेरे लाल को मेरा बाबा मेरे लाल को एक दिन लीले घोड़े पे घुमाएगा ऐसे ही माय समझाती थी अपना बच्छों ने याद करो चंदा मामा दूर के पूवे पकाएं आप खाएं मुन्ने को दें प्याली गई मुन्ना गया अरची मा क्या करती थी थोड़ी सी खीर बना करके दो पहर में रख देती थी बच्चे के सरहने बच्चा उसता तो मा कहती थी बच्चा पुछता मा कौन लाया बोले चंदा मामा दे गए उस छोटी सी बात का कितना असर कि जब तक बच्चा बड़ा होता तो सारी उमर चंदा को मामा ही कहता रहता तके चंदा मामा है यह संसकारों का असर है आप अपने अंगर में तुलसी के पोधे पर जब जल डालते हो न तो वो तुलसी का पोधा आपके बच्चों के लिए तुलसी माता बन जाता है माता तुलसी हो जाता है यह आपके संसकार है यह आपके संसकार है आप अपने घर के अंगल में शिव जी के उस पत्थर पर जब जल चढ़ाते हो तो आपके बच्चों के लिए वो पत्थर महादेव हो जाता है यह आपके संसकार है जो आपको अपने माता पता से मिले है बच्चों को भी वही संसकार दे के जाना हम सب जीते किस के लिए है बच्चों के भविश्य के लिए और बच्चों का भविश्य अगर ठाकुर के हाथों में दे दिया तो समझ लेना आपके जीवन का मकसद सफल हो जायेगा फिर चिंता करने की जुरुत नहीं रहेगी उस बच्चे ने मा से कहा मा इन गाड़ियों पर नहीं घुमाऊगी मा ने कहा तुझे बाबा लीने घोड़े पर घुमाएगा छोड़िये सब बाते छोटी सी बात समझा दी अब बच्चे के भाव देख लो आःप साल का बच्चा कहने लगा क्या क्या कहने लगा सुना अगर रबात अच्छी लगे तो मस्ती मेय गाना ये बच्चे की बात है इन बच्चों के लिए गारों छुते फोटे लोग बच्चा मंदिर पहुचा कहने लगढ़ा वावा सून मेरी बात भी सुन ले आज ना मैं मांगू खेल खिलो ना ना मैं लाल फरारी एक बार करवा दे बाबा लीने की सवारी ना मैं मांगू ना मैं लाल फरारी एक बार करवा दे बाबा लीने की सावारी तेरे संग जूम लूँ मैं ये दुनिया घूम लूँ आओ आप भी बच्चे बन जाई थोड़ दिर के लिए और अपने बच्चों के लिए ये भजन गाईए आफ बड़े बच्चों के लिए आब बड़े प्रेम से जुम केगा ना इस पजन को बड़े मिशते ना मैं मांगू खेल लोगना ना मैं लाल फरारी एक बार करवा दे बाबा लीने की सावारी तेरे संग जूम लूँ मैं ये दुनिया घूम लूँ मैं फोड़ी देर के लिए बच्चा बन जाईए हाथ उपर गर गे अपने अपने बच्चों के लिए मज़के मस्ती में एक दाउ तेज चाल तालिया बजाना बच्चे ने कहा मेरी मा कहती है कि तुम्हारा लीला घोड़ा बड़ी तेज चाल में चलता है मैं भी देखू तेरा घोड़ा बाबा मैं भी देखू लीला घोड़ा कैसी दोड़ी लगाता मैं भी देखू तेरा घोड़ा कैसी दोड़ी लगाता मैं भी देखू तेरा वोड़ा कैसी दोड़ लगाता जब कोई प्रेमी यादे करता जटपट दोड़ के आता रोते हुए चेहरों पे लाता ये मुश्कान है प्यारी रोते हुए चेहरों पे लाता ये मुश्कान है प्यारी अच्छा सोचिए हम आप परशान हो और लीले घोड़े की आवाज सुना ही दे जाए तो खुश हो जाएंगे न कि हमारा बाबा आगया मदद करने के लिए तो यही तो बात बच्चे ने करी जरा हाथ उपर कर के लिए रोते हुए चेहरों पे लाता ये मुश्कान है प्यारी एक बार करवा दे बाबा लीने की सवारी तेरे संग जूबलू मैं ये दुनिया घूबलू मैं एक बार अपने बच्चों के लिए आशिरवाद मांगी मेरे बाबा से जरा दोरों हाथ उपर करके अपने बच्चों के सुखत पविस्द के लिए मा कहती है एक दिन तू तो लीले चड़ाएगा रूठ गई जो खुशियां सारी हमको लोटाएगा रूठ गई जो खुशियां हमसे वापस लोटाएगा जिनको भरोसा है बाबा उनकी खुशियां वापस उनकी जोड़ी मेरा लेगा उस दिन से मैं देख रहा हूँ बाबा राहो तुम्हारी उस दिन से मैं देख रहा हूँ बाबा रात वाली एक बार करवाते बाबा लीले ठी सवारी तेरे सक घुबलू मैं तेरे सक घुबलू मैं